Good morning class KZ2, बच्चों आज हम पढ़ेंगे आपकी EBS की बुक Me and My Surroundings So, take out this book Me and My Surroundings and open page number 15 Chapter 5 Living Things and Non-Living Things हम लोग पढ़ेंगे आज Living Things and Non-Living Things Living Things means जो जीवित है और Non-Living Things जो जीवित नहीं होते है उन्हें Non-Living कहते है We see two types of things around us We see two types of things around us Living Things and Non-Living Things देखें बच्चों, यहाँ पर देखें Living Things कौन है? यह बेबी है न? क्योंकि यह बेबी छोटा है फिर यह बॉआय बन गया है न? फिर यहाँ पर यह मैन बन गया है न? Child to Man लिकिए यहाँ पर लिखा है All plants and animals are living things They eat food and grow Plants और animals जो है वो living things होते हैं क्योंकि वो खाना खाते हैं Eat food and grow बढ़ते हैं देखें जैसे यह बढ़ गया न? बच्चे से बॉआय फिर बॉआय से यह मैन है न? आप भी पहले बहुत छोटे रहे होंगे फिर अब आप इतने बड़े हो गया है न? कि पढ़ रहे हैं तो आप grow कर रहे हैं क्योंकि आप खाना खाते हैं इसी तरह यह भी बच्चा ऐसी grow कर रहे हैं हम भी तो जीवी थैं खाना खाते हैं सांस लेते हैं बढ़ते हैं खेलते हैं दौरते हैं है न? हम लोग सारी कुछ चीज़े करते हैं तो लिविंग तिंग्स जो होते हैं वो खाना भी खाते हैं सांस लेते हैं बड़े भी होते हैं और चलते फिरते भी हैं, सारे काम करते हैं, तो बच्चों हम लोग तो करते हैं, हम लोग मैं जो हैं, तो वो लोग तो करते हैं, और कौन करते हैं, और आनिमल्स भी तो करते हैं, आनिमल्स खाना खाते हैं, फिर वो लोग भी दोड़ते भागते हैं, है ना, सांस भी लेते हैं बड़े भी होते हैं, उनके भी बेबी होते हैं, जितने भी आनिमाल से उनके बेबी होते हैं, चोटे-चोटे, तो ये सारी चीजे living things हैं, बच्चो, और इसके अलावा plants भी living things होती है, ये देखिए, ये plants, seed है पहले, seed means beach, seed to plant, देखिए, पहले ये seed है, फिस seed से ये plant बन गया देखिए, इसमें flower आगए, birds आगए, leaves आगए, ये leaves आगए, flowers भी आगए, birds भी हैं, तो ये बच्चो, ये भी living thing हैं, ये भी जीवित हैं, क्योंकि ये भी देखिए, पानी इनमें डालो, तो ये बड़े होते हैं ना, फिर अपना खाना भी खुद बनाते हैं, ये पानी के यहां मिट्टी के अंदर, ये पानी डालने पर इससे खाना बनाते हैं, है ना, और इनको sunlight पीछे ये होती है, सूरज की रोस्नी, सूरज की रोस्नी से ये खाना बनाते हैं, seed to plant, तो ये भी living things हैं, आप देखिए यहां पे और क्या क्या living things हैं, ये देखिए, deer runs, देखिए, boy walks, boy चल रहा है, और snack crawl, जो snake है, वो भी ring ring करके चलता है ना, तो फिर ये सब सारी जो चीज़े हैं, ये living things हैं, अब हम लोग paste turn करेंगे, paste turn करिए, और फिर paste turn करके आप open करिए, ये देखिए, और कौन-कौन living things हैं, ये देखिए, plants need, plants need sunlight, sun की light चाहिए, and water, plants को क्या चाहिए, sunlight and water, grow करने के लिए, बढ़ने के लिए, और जो man है, उनको क्या चाहिए, human beings को क्या चाहिए, humans and animals need food, जो humans हैं, हम लोग हैं, हम लोग को भी तो food चाहिए, बढ़ने के लिए, है ना, तो हम लोग क्या होए, living things, ठीक है, आप देखिए हम लोग non living things क्या होते हैं, ये देखिए, non, non living things, non living things do not eat, अब ये सब non living things हैं बच्चो, ball, rocks, book, तो ये तो खाना नहीं खाते हैं, क्यों, खाते हैं, ये बड़े होते, ये जैसा है, वैसे ही तो रहेगा, अब बड़ा तो हो नहीं जाएगा, ball क्या छो, इतना बड़ा है, तो क्या और बड़ा हो जाएगा, ये rocks क्या और बड़ा होगा, बताएए, नहीं बड़ेगा न ये तो, तो ये non living things हो गई, क्योंकि ये तो बढ़ेंगे भी नहीं, खाना भी नहीं खाते हैं, फिर सांस भी नहीं लेते हैं, तो ये सारी do not eat food, they do not grow, बढ़ते भी नहीं है, they do not grow, and they are man-made, इसे आदमी बनाते हैं, they are man-made and natural also, ठीक है, तो अब ये देखें, बॉल है, रॉक्स है, बुक है, लॉक है, माउंटेन है, काइथ है, तो बच्चों, ये जितनी भी चीज़े हैं, इनको non living things कहेंगे, क्योंकि आप सोचे खुद, क्योंकि ये बड़े भी नहीं होते हैं, ये सांस भी नहीं लेते हैं, ये चलते पिरते भी नहीं हैं, और खाना भी नहीं खाते हैं, तो इनको non living things कहते हैं, ये दिखेंगे हैं, पर्स है, water है, watch है, ये सारी चीज़े non living things हैं, फिर पेज आम fun time, देखें, यहां पे लिखा हुए है न, fun time, तो fun time में क्या करना है आपको, इसे जो living things हैं, उसे टिक करेंगे, living things को टिक करेंगे, और जो non living things हैं, उसे आप cross करेंगे, तो आपको ये खुद करना है, क्योंकि आपने पढ़ लिया है, living things क्या होती हैं, living things, animals होते हैं, human beings होत wild होते हैं, और फिर animals भी living things होते हैं, plants भी living things होते हैं, क्योंकि ये लोग बढ़ते हैं, सांस भी लेते हैं, और खाना भी खाते हैं, और जो non living things होती हैं, वो ना तो बढ़ती हैं, ना खाना खाती हैं, है ना, ना तो सांस लेती हैं, तो आपको living things पे टिक कर देना हैं, और non living things पे cross करना है तो बच्चों आप ये करेंगे ओके have a nice day